हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो लेक्चर्स में हम डिस्कस करने वाले हैं फिजिक्स का मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ से भी काफ़ी बार आपको एक क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। प्लस वन क्लास जो है फर्स्ट यूनिट से ये टॉपिक रहेगा, तो मोस्ट इंपोर्टेंट है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं दो टॉपिक। तो फर्स्ट टॉपिक है आपके पास reflections wave and reflections wave जो है कौन-कौन सी होती हैं, क्या उनके एग्जाम्पल्स रहेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ से जो है क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है, काफी बार मैंने देखा है। तो चलते हैं अपने टॉपिक पे। आज का जो हमारा टॉपिक है reflections waves, हम पहले देखने वाले हैं reflections वेव होती क्या है, ठीक है। और reflections वेव को जो है एक क्वेश्चन आपको डायरेक्ट ये भी पूछ लेते हैं कि which which of the following is the reflections wave. तो आपके पास रिफ्लेक्शंस मेथड, तो आपके पास इको मेथड भी जो है रिफ्लेक्शंस मेथड पे ही वर्क करता है और इसे जो है इको मेथड भी कहा जाता है रिफ्लेक्शंस मेथड को। ये भी आपने याद रखना है, काफी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट आप डेफिनेशंस देख लेते हैं, रिफ्लेक्शंस मेथड की डेफिनेशंस क्या है। And the instance of reflections the returns of the light and the sound waves from the surface is called the reflections waves। ठीक है, आप अभी समझ नहीं रहे होंगे, मैं आपको बताता हूं क्या कहा गया है। The returns of light wave and sound wave from the surface of the reflections wave। ठीक है, तो reflections वेव जो क्या होती हैं, आपने देखा होगा काफी टाइम, काफी बार डेली लाइफ में आप देखते ही रहते होंगे, आपको ये एग्जांपल देखने को मिलता होगा कि सन रेडिएशन जो है यहाँ पे सपोज जो है आपके घर में मिरर होता होगा, तो आपके सन रेडिएशंस आती हैं और उस मिरर पे पड़ती है। ठीक है, तो आपके पास क्या होता है, मिरर पे पड़ने के बाद जो है सन रेडिएशंस फिर से रिफ्लेक्ट होके वापस ऊपर की तरफ ही चली जाती हैं। ठीक है, या आप जिस डायरेक्शंस को उसको देना चाहते हैं तो रिफ्लेक्ट होके जाती हैं। ठीक है, ये एक एग्जांपल है रिफ्लेक्शंस वेव का। ठीक है, ये भी जो है आपके पास रिफ्लेक्शंस वेव का एक एग्जांपल है। और सेकंड हम बात करते हैं, आपने देखा होगा कि सपोज आप जो है अपने रूम में हैं तो सन रेडिएशन जो है आपकी विंडो से आ रही है और आपने डेल वॉच वॉच जो पहनी है हैंड वॉच, उसका जो डेल है उसमें भी जो है वो भी मिरर का ही होता है। तो इससे भी आपको क्या होगा कि यहाँ से जो है आपके जैसे आपके पास इस डेल पे जो है सन रेडिएशन पड़ेगी, ये भी जो है रिफ्लेक्ट होके इस तरह आपको देखने को भी काफी बार मिल जाती हैं। तो ये जो है एग्जाम्पल होता है रिफ्लेक्शंस वेव का, इसे हम रिफ्लेक्शंस मेथड भी कहते हैं। ठीक है, और बाकी जितने भी आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होते हैं, चाहे आपके रेडियो हो, टेलीविजन हो या आपके सेल फोन हो, तो वो भी जो है reflections waves या रिफ्लेक्शंस मेथड्स पे ही काम करते हैं। क्योंकि जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस है, आपने देखा होगा कि आप क्या करते हैं, सेल फोन से किसी का नंबर कॉन्टैक्ट नंबर अगर आपने डायल करना हो तो आप क्या करते हैं, नंबर डायल करते हैं और जैसे ही जो है उसको डायल करते हैं, उसके बाद क्या होता है कि वो सिग्नल देता है जाके वहाँ के लोकल जो नेटवर्क है उसका, ठीक है, उससे सिग्नल पकड़ते ही वो क्या करता है, कॉन्टेक्ट कर देता है दूसरे नंबर पे। तो उसमें भी क्या होता है, रिफ्लेक्शंस वेव हो रही है, ठीक है, कोई वेव्स गई वो वहाँ तक गई, ठीक है, उसने सिग्नल पकड़ा और फिर उसके बाद उस वहाँ कनेक्ट होगी, ठीक है, तो उसे भी जो है रिफ्लेक्शंस वेव कहते हैं। टेलीविजन हो गए, रेडियो हो गए आपके पास, ठीक है, तो आपके चैनल जो है आपने देखा होगा न्यूज़ 24 चैनल ही है आपके पास, जितने भी न्यूज़ चैनल है, चाहे आपके सीरियल वाले चैनल है, तो वो उनका लाइव टेलीकास्ट तो कहीं और से हो रहा होता है, बट आपके पास जो है वो दिखाई दे, आपके जो टीवी पे भी वो आपको देखने को मिलते हैं, तो वो भी जो है एक रिफ्लेक्शन वेव का ही आपके पास एग्जाम्पल है। तो नेक्स्ट है आपके पास और जो है इसकी एक डेफिनेशंस और हैं, इसे और किस तरह आपसे आप लिख सकते हैं। ये जो है सेम डेफिनेशन है दोनों, चाहे आप ये वाली लिखो चाहे आप ये वाली लिखो, दोनों एक ही है, ठीक है। Echo method is the echo method is the repetitions of light wave or sound wave due to the reflections of the original sound or the light by the large and the hard obstacles, ठीक है। क्या कहता है, बात वही है कि echo method is the repetitions of light, ठीक है, क्योंकि रिपीट होती है लाइट आपके पास, एक बार रेडिएशंस आई और इसमें मिरर्स में गई और फिर से क्या होगी, रिपीट हुई, ऊपर को चली गई, ठीक है, रिफ्लेक्ट होके क्या हुआ आपकी फिर से जो है रिफ्लेक्ट होके रिपीटेबल हुई आपके पास, ठीक है। Loud light wave and the sound wave, काफी बार आपने ये भी देखा होगा कि हिल एरिया में अगर आप किसी को आवाज लगाते हैं तो आपकी जो है आवाज रिफ्लेक्ट होके आपके पास फिर से आती है, ठीक है, आपको डबल डबल आवाज सुनाई देती है और आपकी ही ओरिजिनल जो है वो जिसे हम कह सकते हैं साउंड, वो जो है आपको देखने को मिलती है, कि आपको सुनने को मिलती है कि हमारी ही साउंड जो है रिफ्लेक्ट होके हमारे पास आ रही है, ठीक है। और इसी तरह जो है ओरिजिनल लाइट जो है वो आपके पास मिरर में आएगी और उसके बाद जो है ओरिजिनल ही उसमें से रिफ्लेक्ट होके चली जाएगी, ठीक है। तो आपके पास ये एग्जाम्पल था आपके पास original sound in sound and the light by the large large and hard obstacles, ठीक है। ये इको मेथड्स का भी एग्जाम्पल था और फोर एग्जाम्पल आपके पास यहाँ भी मैंने लिखे हुए हैं। Detections of the thickness of the metal sheet, तो मेटल सीट में भी देखा होगा काफी बार आपने, अगर आप साउंड भी उसमें से पास करते हैं तो भी रिफ्लेक्ट करके आपके पास साउंड आती है, और अगर आप रेडिएशंस भी उसमें से लाइट भी आप उसमें से पास करते हैं तब भी जो है आपके पास उसमें से लाइट रिफ्लेक्ट होके आती है, ठीक है। सेकंड है आपके पास measurement of the distance of hill. Hill area में आपने देखा होगा कि अगर आप किसी को साउंड आवाज लगाते हैं तो आपके पास क्या होता है कि आपकी आवाज जो है रिफ्लेक्ट होके आपको ही सुनाई देती है, और ओरिजिनल जो है आपकी जिस तरह आपसे आप बोलते हैं उसी तरह जो है आपकी आवाज जो है आपको सुनाई देगी उसी तरह, ठीक है। तो ये भी आपने याद रखना है। और यहाँ से क्वेश्चंस क्या-क्या बनते हैं, देखो एक तो क्वेश्चन आपको सीधा ही क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि which of the following आपके पास इकोसिस्टम है सपोज, ठीक है, ecosystem is based upon the principles of the reflections of wave, reflections method, ठीक है। तो रिफ्लेक्शंस मेथड पे डिपेंड करता है। आपके पास जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं सारे जो हैं वो क्या करते हैं, रिफ्लेक्शंस मेथड्स पे ही वर्क करते हैं, रिफ्लेक्शंस वेव पे वर्क करते हैं। नेक्स्ट आपके पास एग्जाम्पल रहे, इसके जो क्वेश्चन रहेंगे यहाँ से क्या क्वेश्चन बन जाता है कि what is the speed of light, ठीक है। तो speed of light in zero degree Celsius, ठीक, सॉरी इन वैक्यूम, अगर स्पीड पूछा जाता है, सॉरी पहले है आपके पास साउंड, ठीक है, तो साउंड की स्पीड कितनी होती है जीरो डिग्री सेल्सियस में, तो साउंड की जो स्पीड होती है वो होती है 332 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, स्पीड होती है जीरो डिग्री सेल्सियस में साउंड की। एक सेकेंड में जो है कितनी मीटर ट्रेवल करता है, तो आपके पास जो है 332 मीटर पर सेकेंड जो है आपके पास स्पीड होती है जीरो डिग्री सेल्सियस में साउंड की। और यही स्पीड अगर 20 डिग्री सेल्सियस में आपसे पूछी गई है, the speed of sound in 20 degree Celsius, तो आपके पास जो है 340 मीटर पर सेकंड जो है आपके पास स्पीड होगी साउंड की। ये दोनों क्वेश्चंस काफी बार HPTET में देखने को मिले हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप चाहें तो साथ साथ नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या बनता है, the sound of light in, sorry the speed of light in vacuum, the speed of, the velocity of light in vacuum या speed of light in vacuum, ठीक है, दोनों क्वेश्चंस एक ही हैं, ठीक है। तो आपके पास जो है speed of light in vacuum की अगर बात करें तो आपके पास कितनी स्पीड होती है लाइट की, लाइट की जो है काफी स्पीड होती है three multiply ten is to eight metre per second, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। Velocity of the light in vacuum three multiply ten is to eight metre per second जो है आपके पास स्पीड होती है लाइट की। जब सन रेडिएशन जो है सुबह सूर्य उगता है तो जो सन रेडिएशंस आती हैं तो कितना टाइम लगता है उसको आने में पृथ्वी तक, आपको पता होगा कि 500 सेकंड लगते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको पता होगा कि स्पीड ऑफ लाइट उस टाइम कितनी होती है, ठीक है। तो वहां पे स्पीड ऑफ लाइट कितनी होती है, three multiply ten is to eight metre per second जो है लाइट की स्पीड होती है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट है आपके पास रिडार जो है मोस्ट इंपोर्टेंट है और यहां से भी काफी बार एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को मिला है। रिडार की काफी बार जो है फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं एग्जाम में, तो रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग जो है रिडार की फुल फॉर्म होगी। रिडार की फुल फॉर्म क्या है, रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग जो है रिडार की फुल फॉर्म है। और रिडार जो है किस, कहां इसको वर्क किया जाता है, कहां पे जो है इसको, इस डिवाइस को यूज किया जाता है। Radar is the device to detect the aeroplane in the sky, ठीक है, क्या करता है, and to measure the distance from the radar station, ठीक है। रिडार क्या करता है, आपके पास जो एरोप्लेन्स होता है स्काई में जब वो फ्लाई करता है तो आपके पास उसके डिस्टेंस मेजर करने के लिए रिडार, रिडार स्टेशन से जो आपके पास एयरपोर्ट होते हैं, ठीक है, वहां से जो है उसका डिस्टेंस मेजर करने के लिए आपके पास रिडार का यूज किया जाता है। और radar is due to the, आपने देखा भी है Radar is a device to detect the aeroplane in the sky to measure the distance from the radar station, ठीक है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट है और काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है और क्वेश्चंस ये भी बन जाता है। देखो एक तो डेफिनेशन इसकी जो है फुल फॉर्म पूछ सकते हैं, ठीक है, ये पूछ सकते हैं कि एरोप्लेन जो है आपके पास कौन सा डिवाइस जो है एरोप्लेन के डिस्टेंस को मेजर करता है, तो आपके पास रडार करता है। अगर आपके पास क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि रडार जो है कौन से प्रिंसिपल्स पे डिपेंड है, तो which principle depend upon the radar system, तो आपके पास रडार जो है, radar work on the principles of reflections of wave और इकोसिस्टम, ठीक है। ये लास्ट में जो है आपके पास क्वेश्चंस बन जाता है कि रडार जो है कौन से प्रिंसिपल्स पे वर्क करता है, तो radar is work on the principle of reflections of wave और इकोसिस्टम जो है इस पे डिपेंड करता है आपके पास रडार। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार मैंने ये क्वेश्चंस भी एग्जाम में देखा है, इसलिए वही क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं जो बार-बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर में पूछे गए हैं, वही टॉपिक लेके आया हूं जो टॉपिक जहां से जो है आपको हर बार एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलता है, तो मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट आपके पास फोर्थ एग्जाम्पल इसका रहेगा सोनार, ठीक है। सोनार भी जो है काफी बार एग्जाम में देखने को मिलता है। आई थिंक मैं तो कहूं कि ये क्वेश्चन जो है आपको हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो जो सोनार है उसकी का, काफी बार जो है फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं। तो सोनार की फुल फॉर्म क्या है आपके पास, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग जो है सोनार की फुल फॉर्म है, ये भी आपने याद रखनी है, काफी इंपॉर्टेंट है। साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग जो है सोनार की फुल फॉर्म है। और सोनार जो है it is work on, it is also work on the principles of reflections of wave और अल्ट्रा वेव्स, अल्ट्रासोनिक वेव्स, ठीक है। देखो अगर क्वेश्चन आपको पा, आपके पास दिया है कि sonar is depend upon the which principles, तो आपके पास जो है इसका राइट आंसर क्या क्या होगा। देखो अगर आपके पास ऑप्शंस में आपको ये भी दिख रहा है reflections of sound, reflections of wave दिख रहा है, ठीक है, अगर ये ऑप्शंस में दिखा है, दिया हुआ है तो आपके पास ये इसका राइट आंसर रहेगा। दो प्रिंसिपल्स हैं जिसके, जिसपे ये डिपेंड करता है आपके पास सोनार, एक है आपके पास रिफ्लेक्शंस ऑफ वेव्स और दूसरा है आपके पास अल्ट्रासोनिक वेव्स, ठीक है। ये आपने याद रखना है, काफी बार अल्ट्रासोनिक वेव ही देखने को मिला है, ठीक है, ये आपने याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिला है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट आपके पास रिफ्रैक्शंस मेथड, ठीक है, यहां था आपके पास रिफ्लेक्शन मेथड, ओ सॉरी इसकी डेफिनेशन थोड़ी एल था यहाँ पे, है ना, ठीक है। तो रिफ्लेक्शंस मेथड और ये है आपके पास refraction, R A R A C T I O N, ठीक है, रिफ्रैक्शंस, और ये है reflection, L E C T I O N, ठीक है, लेक्शन और रैक्शन, ठीक है, दो अलग अलग वर्ड हैं, रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन, ठीक है। तो रिफ्रैक्शन मेथड की अगर बात करें और रिफ्रैक्शन वेव भी इसे कहा जाता है, ठीक है, तो इसकी डेफिनेशंस क्या है आपके पास, the refraction waves is the physical change in the directions to from the Waves passing from one medium to the another mediums caused by the change in the speed and the directions. ठीक है, देखो डेफिनेशंस क्या बोलती हैं, the reflections wave in physically change, क्या करती हैं, क्या करती हैं चेंज ये आपके पास डायरेक्शंस को चेंज करती हैं वेव्स की, लाइट वेव्स की, आपके पास साउंड वेव्स की डायरेक्शंस को चेंज कर देती हैं आपके पास क्या, refractions wave. Change in directions of the wave passing from one medium to another medium. जैसे ही जो है साउंड वेव या आपके पास लाइट वेव वन मीडियम से दूसरे वन मीडियम से किसी अनदर मीडियम में जाएगी तो आपके पास क्या होगा, caused by the change in the directions and the speed of light. ठीक है, speed of light. For example आपके पास बता देते हैं, ठीक है, मान लो ये आपके घर की विंडो है, ठीक है, ये आपके घर की विंडो है और सन रेडिएशंस यहाँ से आ रही हैं, ठीक है, और इसमें से पास ये हो जाती हैं क्योंकि आपके पास जो ग्लास लगा होता है खिड़कियों में, आपकी विंडो में ग्लास लगा हुआ होता है, उसमें से सन रेडिएशंस क्या करती हैं, पास कर जाती हैं। बट क्या होगा इसमें पास जब करेगी दो चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। एक तो इसकी जो है ये डायरेक्शन अगर मान लो ये आ रही है तो इसकी थोड़ी सी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, इस तरह आएगी ये, ठीक है। जैसे ही मिरर से पास होगी या आपके सॉरी ग्लास से पास होगी तो आपके पास डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। दूसरा जो इसका टेम्परेचर होगा, आपके पास हीट जो होगी रेडिएशंस में वो भी चेंज आपको देखने को मिलेगी। सपोज अगर मान लो 10 डिग्री सेल्सियस जो है इसका टेम्परेचर होगा तो यहाँ पे जो है आठ डिग्री, एट डिग्री टेम्परेचर जो है इसका रह जाएगा, ठीक है। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। दो चीज, दो चेंजेस आपको होंगे अगर आपके पास refraction waves दी गई हैं। अगर आपके ग्लास में से जो है आप विंडो के ग्लास, ग्लास में से ही अगर सन रेडिएशंस पास हो रही हैं तो एक तो उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, दूसरा जो है उसकी स्पीड जो है वो भी चेंज हो जाएगी और उसकी जो है डायरेक्शंस भी चेंज हो जाएगी। ये आपने याद रखना है। और दूसरा एक और एग्जाम्पल आपको देता हूं। आपने देखा होगा कि सपोज जो है आपके पास कोई तालाब है या आपके पास कह सकते हैं पानी का टैंक बना हुआ है, ठीक है, तो इसमें आपको क्या देखने को मिलता है कि जैसे ही सन रेडिएशंस इसमें पास करती हैं, ठीक है, इसमें वाटर है सपोज, ठीक है, तो वाटर में जब सन रेडिएशंस पास करती हैं, मान लो यहाँ पे जो है आयरन रॉड है, ये आयरन रॉड भी आपको इसका एक्चुअल साइज थोड़ा सा बड़ा लगेगा, ठीक है, और जो इसकी रेडिएशन होगी अगर सनलाइट जो है यहाँ से पास हो रही है तो इसकी जो आपके पास इसकी एक तो डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, दूसरी इसकी स्पीड भी आपके पास यहाँ चेंज हो जाएगी, ठीक है। ये आपने याद रखना है। रिफ्लेक्शंस मेथड में क्या होता है, रिफ्लेक्शन मेथड में क्या होता है। देखो रिफ्लेक्शन मेथड की अगर बात करें तो सन रेडिएशन आती है, मिरर्स में जाएगी तो रिफ्लेक्ट होके फिर से ऊपर चली जाएगी। और अगर आपके पास जो है रिफ्रैक्शन मेथड की बात करें तो रिफ्रैक्शन मेथड में क्या होगा, सन रेडिएशन आएगी और ग्लास में से जो है पास करेगी, बट पास तो करेगी, आपके पास डायरेक्शन भी चेंज कर जाएगी और उसकी जो स्पीड ऑफ लाइट है वो भी आपके पास चेंज आपको देखने को मिलेगा उसमें, ठीक है। तो ये था जो है रिफ्लेक्शंस और रिफ्रैक्शंस मेथड, तो मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार यहाँ से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछ लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है, ये भी जो है काफी इंपोर्टेंट है और यहाँ से भी जो है एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो आपके पास नेक्स्ट टॉपिक क्या है, ऑर्डर ऑफ द लेंथ और डिस्टेंस फ्रॉम द एटॉमिक और एटॉमिक टू एस्ट्रोनॉमिकल, ठीक है। तो यहाँ से भी काफी बार एग्जाम में क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, तो मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है ये भी। आपके पास यहाँ से क्या आपको पूछा जाता है, ये आपके पास डिस्टेंस दिखा है, इसमें जो है order of length in metre हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट है आपके पास डायमीटर ऑफ न्यूक्लियस। न्यूक्लियस का डायमीटर कितना होता है आपके पास, देखो अगर आपके पास पूछा गया है what is the diameter of nucleus in metre, ठीक है, लेंथ इन मीटर, तो आपके पास राइट आंसर होगा ten raise to minus fifteen metre, ठीक है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, ten raise to minus fifteen metre. अगर मीटर में पूछा है, अगर सेंटीमीटर में पूछा है तो आपके पास राइट आंसर होगा ten raise to minus thirteen centimetre, ठीक है। क्योंकि क्या होता है ten raise to minus fifteen metre, metre को लिख सकते हैं हम हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। तो आपके पास क्या हो जाता है, one metre is equal to hundred centimetre होता है, ठीक है। तो आपके पास इसको टेन रेज टू टू भी लिख सकते हैं आप, टेन रेज टू टू लिख सकते हैं, तो ten raise to minus fifteen plus ten raise to two, तो आपके पास ऐड हो जाएगा। अगर नंबर सेम हो तो पावर्स ऐड हो जाती हैं, तो आपके पास जब प्लस माइनस माइनस तो आपके पास क्या आ जाएगा, माइनस थर्टीन आ जाएगा। तो इसलिए सेंटीमीटर में आपके पास आंसर क्या आएगा, ten raise to minus minus thirteen centimetre जो है आपका राइट आंसर रहेगा। देखो अगर आपके पास क्वेश्चन पूछा जाता है what is the diameter in centimetre, तो आपके पास राइट आंसर रहेगा ten is to minus thirteen centimetre, ये आपका राइट आंसर रहेगा। अगर आपके पास पूछा जाता है कि what is the diameter of the nucleus in metre, तो आपके पास जो है आपका राइट आंसर रहेगा ten is to minus fifteen metre, ठीक है। और काफी बार ये भी देख, देखने को मिला है कि आपके पास मीटर और सेंटीमीटर नहीं पूछा जाता, ठीक है। तो आपके पास आपने देखना है कि दोनों में से कौन सा राइट आंसर आपके पास ten is to minus thirteen centimetre भी दिया हो, ये अगर आपके या तो आपके पास ये दिया होगा राइट आंसर, या आपके पास जो है ten is to minus fifteen fifteen metre जो है आपके पास राइट आंसर रहेगा, तो आपने चूज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या बन जाता है, what is the diameter of atoms, ठीक है। तो डायमीटर ऑफ एटम क्या होता है, ये क्वेश्चंस काफी बार दोनों क्वेश्चन जो है TGT Commission में भी पूछे गए हैं और HPTET में भी पूछे जाते हैं, तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है।
तो what is the diameter of atom, तो डायमीटर ऑफ एटम की अगर बात करें, अगर मीटर में पूछा है तो आपके पास ten S to minus ten metre जो है आपके पास डायमीटर होता है एटम का। अगर आपके पास जो है ये क्वेश्चन आपको सेंटीमीटर में पूछा गया है कि what is the diameter of atom in centimetre, तो आपका आपके पास राइट आंसर क्या होगा, ten S to minus eight centimetre इसका राइट आंसर रहेगा। और मैंने आपको बता दिया कि वन मीटर जो है वो आपके पास इक्वल होता है हंड्रेड सेंटीमीटर के, तो आपके पास नंबर सेम हो तो पावर्स ऐड हो जाती हैं। अगर आप ऐड करेंगे तो आपके पास प्लस का टू होगा तो माइनस का टेन होगा, तो आपके पास माइनस एट आपके पास राइट आंसर आ जाएगा अगर सेंटीमीटर में पूछा है, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास डायमीटर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है और काफी बार ये क्वेश्चंस भी जो हैं HPTET में देखने को मिला है, TGT Non-Medical के टेट में ये क्वेश्चंस देखने को मिला है। तो diameter, what is the diameter of electron, तो डायमीटर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होता है, अगर आपके पास देखो मीटर में पूछा है, ठीक है, मैक्सिमम मीटर में ही पूछा होता है वैसे तो, पर काफी बार अगर डीपली पूछा गया है तब आपके पास जो है सेंटीमीटर से भी पूछ लेते हैं। तो अगर पूछा गया है what is the diameter of electron in diameter, तो आपके पास डायमीटर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होता है, ten S to minus sixteen metre जो है आपके पास टेन डायमीटर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है। अगर आपके पास सेंटीमीटर में पूछा है तो आपके पास राइट आंसर क्या रहेगा, ten S to minus fourteen centimetre जो है इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है आपके पास रेडियस ऑफ मून, ये क्वेश्चंस भी काफी बार एग्जाम में पूछ लिया, पूछा गया है। What is the radius of moon, तो रेडियस ऑफ मून क्या होती है आपके पास ten S to six metre जो है आपके पास रेडियस ऑफ मून होती हैं, ठीक है। क्या होता है, व्हाट क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, what is the radius of moon, तो आपके पास रेडियस ऑफ मून होती है ten S to six metre. अगर आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास what is the radius of earth, तो रेडियस ऑफ अर्थ क्या होती है आपके पास ten S to seven metre जो है रेडियस होती है अर्थ की। What is the radius of earth, ये क्वेश्चंस भी काफी बार एग्जाम में देखने को मिला है। तो ten S to eight metre जो है आपके पास, सॉरी सेवन मीटर जो है आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा, रेडियस ऑफ अर्थ होती है। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी काफी बार एग्जाम में देखने को मिला है, the radius of sun, what is the radius of sun, तो आपको क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाएगा। तो रेडियस ऑफ सन क्या होती है, ten S to nine metre जो है रेडियस ऑफ सन होती है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास main distance between the moon and sun, ठीक है, अर्थ और चंद्रमा के बीच में जो डिस्टेंस है वो कितना होता है, मेन डिस्टेंस आपके पास, ठीक है, जो उसकी लास्ट पावर दी गई है वो होती है आपके पास ten S to eight metre. ये भी काफी इंपॉर्टेंट है और काफी बार एग्जाम में देखने को मिला है, main distance between the moon and earth, ठीक है। क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, what is the main distance between the earth and moon, तो आपके पास जो है क्या राइट आंसर रहेगा, ten raise to eight metre जो है आपका राइट आंसर रहेगा, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या पूछा जाता है, distance of the main distance between the earth and sun, ठीक है। ये आपके पास है अर्थ एंड मून का ten is to eight metre. अगर आपके पास सन एंड अर्थ का पूछा जाता है main distance between the earth and sun, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, ten is to eleven metre जो है आपका राइट आंसर रहेगा। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार जो है एग्जाम में पूछा जाता है। इसको जो है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट भी कहते हैं, इसको हम यहाँ डिस्कस करेंगे आगे थोड़ा सा, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास distance of earth nearest stars from the earth, ठीक है। अर्थ से जो है नियरेस्ट स्टार का डिस्टेंस कितना है, ten is to seventeen metre है, ये भी आपने याद रखना है। और size of your galaxies Milky Way, ठीक है, आपका जो, अम, आपके पास जो गैलेक्सीज होती हैं, आपकी जो मेन गैलेक्सीज हैं योर सराउंडिंग, ठीक है, आप हमारा जो सोलर सिस्टम है उसकी मेन गैलेक्सीज जो है मिल्की वे गैलेक्सीज हैं, योर गैलेक्सीज मिल्की वे, तो इसका जो आपके पास साइज है वो होता है ten is to twenty one metre, ठीक है। ये भी काफी बार एग्जाम में देखने को मिला, मिलता है। और काफी बार ये भी पूछ लेते हैं कि कौन जो है हमारे सराउंड, अगर हम सोलर सिस्टम की बात करें तो उसकी जो गैलेक्सीज हैं मेन गैलेक्सीज कौन सी हैं, तो आपके पास मिल्की वे जो है गैलेक्सीज, गैलेक्सीज हैं इसकी मेन गैलेक्सीज, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट जो है आपके पास मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहाँ से हर बार क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ठीक है। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट होता क्या है, ठीक है, अभी हमने डिस्कस किया main distance between the earth and sun, ठीक है, ये ही होता है आपके पास एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट में क्या होता है, the average distance from, the average distance between the earth and sun is called astronomical unit, ठीक है। क्या होता है, the average distance between the earth and sun is called astronomical unit. और एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जो होता है आपके पास, इसकी वैल्यू हमने क्या पढ़ी थी, टेन is to eleven metre पढ़ी थी, ten distance between the main distance between the earth and sun, तो ten is to eleven metre था। तो आपके पास इसमें जो है एवरेज डिस्टेंस पूछा गया है, तो एवरेज डिस्टेंस होता है आपके पास वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट इक्वल होता है 1.5 मल्टीप्लाई टेन is to eleven metre. ये भी आपने याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है what is the value of one astronomical unit, ठीक है। अब आपके पास शॉर्ट में भी लिखा होता है, ए भी, भी लिख देते हैं, ठीक है, तो अगर आप शॉर्ट में लिखा है तब भी जो है इसका मतलब वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की वैल्यू पूछी गई है, main distance between the earth and sun के बारे में पूछा गया है, तो कितना डिस्टेंस होता है 1.5 मल्टीप्लाई टेन is to eleven metre जो है इसका मेन डिस्टेंस होता है, ये भी आपने याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट है आपके पास पार्सेक। पार्सेक की अगर बात करें तो इसे पैरालैक्टिक यूनिट, पैरालैक्टिक सेकंड भी कहते हैं, ये आपने याद रखना है। पार्सेक को क्या कहते हैं, पैरालैक्टिक सेकंड भी कहा जाता है।
ठीक है। तो इसका जो डिस्टेंस होता है उसको जो है हम किस तरह मेजर करते हैं, it is the distance, it is the distance at which an arc of length equal to one astronomical unit, ठीक है, unit subtended on angles on the one seconds. One second ये पूछा गया है, ठीक है। तो वन पारसेक की जो वैल्यू होती है आपके पास, ये भी आपने याद रखनी है, काफी इंपॉर्टेंट है ये भी। One parsec is equal to three point one multiply ten is to sixteen metre जो है इसकी वैल्यू होती है वन पारसेक की, वन पैरालैक्टिक सेकंड की, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार एग्जाम में देखने को मिलता है what is the value of, what is the main value of parallactic second, या आपके पास पारसेक पूछा होगा तो इसकी मेन वैल्यू क्या होती है, three point one multiply ten is to sixteen metre जो है इसकी मेन वैल्यू होती है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार एग्जाम में देखने को मिला है। नेक्स्ट हम बात करें तो नेक्स्ट आपके पास क्या बचता है, नेक्स्ट आपके पास बचता है लाइट ईयर। लाइट ईयर की अगर बात करें, ये भी जो है मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार ये क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिलता है। लाइट ईयर क्या होता है, the distance travel by, the distance travel by the light in vacuum in one year, ठीक है। तो आपके पास वो वैल्यू होती है आपके पास वन लाइट ईयर की, ठीक है। लाइट ईयर क्या होता है, one light year is equal to speed of light in vacuum multiply one year, ठीक है। तो स्पीड ऑफ लाइट मैंने जो है पिछले टॉपिक में भी आपको बताया कि स्पीड ऑफ लाइट कितनी होती है आपके पास, three multiply ten is to eight metre per second, ठीक है। स्पीड ऑफ लाइट होती है, काफी बार ये क्वेश्चंस भी एग्जाम में देखने को मिल जाता है, ठीक है। और वन ईयर्स में कितने डेज होते हैं, थ्री सिक्सटी फाइव डेज होते हैं आपके पास। और वन डेज में कितने आवर्स होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं। वन मिनट्स में कितने मिनट होते हैं आपके पास, सिक्सटी मिनट होते हैं, ठीक है। वन आवर्स में कितने मिनट होते हैं, वन आवर्स, आवर्स में जो है सिक्सटी मिनट होते हैं। और वन सेकंड, वन मिनट की बात करें तो वन मिनट में सिक्सटी सेकंड होते हैं। इनको अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास जो है वन लाइट ईयर की वैल्यू आ जाएगी nine point four six multiply ten is to fifteen metre जो है आपके पास वैल्यू है वन लाइट ईयर की, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार जो है वन लाइट ईयर की वैल्यू पूछी गई है एग्जाम में, HPTET में जो खासकर ये वैल्यू देखने को मिलती है। What is the value of one light year, तो आपके पास वैल्यू होती है वन लाइट ईयर की nine point four six multiply ten is to fifteen metre जो है आपके पास वन लाइट ईयर की वैल्यू होती है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलता है। नेक्स्ट आपके पास one atomic mass unit, one atomic mass unit की अगर बात करें, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है और काफी बार जो है इसको शॉर्ट में भी लिखा होता है वन ए एम यू, ठीक है, one A M U, what is the value of one A M U, इस तरह से भी जो है क्वेश्चन पेपर में आपको देखने को मिल सकता है, तो आपने घबराना नहीं है। वन एटॉमिक मास यूनिट इसका फुल नेम है, ठीक है। और one mass, one atomic mass unit की अगर बात करें तो इसकी क्या वैल्यू होती है, one point six six multiply ten is to minus twenty seven kilogram होती है आपके पास वन मास यूनिट की वैल्यू। यहाँ से जो है टू डिफरेंट क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, बट जो है क्वेश्चन का आंसर आपके पास सेम ही रहेगा, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आपसे क्वेश्चन सेम पूछेंगे, ठीक है। What is the value of One atomic mass unit. अब अगर अगर आपके पास जो है ये आंसर्स आपके पास ऑप्शन में दिया गया है कि 1.66 मल्टीप्लाई 10 is to minus twenty seven kilogram, तो ये जो है इस इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। बट अब अगर आपके पास ये क्वेश्चन ये आंसर्स नहीं देखने को मिल रहा है ऑप्शन में, आपके पास ऑप्शन में दिख रहा है 1.66 मल्टीप्लाई 10 is to minus twenty four gram, ये अगर आपको देखने को मिल रहा है तो ये भी इसका राइट आंसर रहेगा, ये भी जो है इसका राइट आंसर रहेगा। अगर ये ऑप्शन में नहीं है तो ये इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। क्यों रहेगा वो भी आपको बता देते हैं। देखो वन किलोग्राम की अगर बात करूं तो वन किलोग्राम को मैं क्या लिख सकता हूं, वन किलोग्राम को लिख सकता हूं मल्टीप्लाई वन थाउजेंड ग्राम, ठीक है। और वन थाउजेंड ग्राम को क्या लिख सकता हूं, टेन इज टू थ्री लिख सकता हूं, टेन इज टू थ्री। देखो अगर नंबर सेम हो तो पावर्स हो जाती है ऐड, ठीक है। माइनस का 27 और प्लस का 3 अगर इसको ऐड करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी फोर आ जाएगा और ग्राम में इसकी वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि आपने जो है किलो ग्राम को ग्राम में चेंज कर दिया। तो यहां से क्वेश्चन क्या बनता है, what is the what is the value of one atomic mass unit. तो इसकी वैल्यू होती है आपके पास 1.66 मल्टीप्लाई 10 is to minus twenty seven kilogram, ठीक है। किलोग्राम भी देखने को मिलती है। अगर किलोग्राम ऑप्शन में नहीं है तो आपके पास जो है इसके राइट आंसर क्या रहेगा, 1.66 मल्टीप्लाई 10 is to minus twenty four gram जो है इसका राइट आंसर रहेगा। आपने ये ध्यान रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। काफी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिला है, कभी तो ये वैल्यू पूछी जाती है, कभी ये वैल्यू पूछी जाती है, ठीक है। और ऑप्शन में ये दोनों ही वैल्यू देखने को मिलती हैं, तो अगर दोनों वैल्यू देखने को मिलती हैं तो आप लिख सकते हैं कि both A and B is the right answer of this question, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास और लास्ट है Chandrashekhar limited C S L B, जिसे शॉर्ट में लिखा होता है काफी बार, ठीक है। तो मैक्सिमम टाइम तो वैसे चंद्रशेखर लिमिटेड ही लिखा होता है। तो ये जो यूनिट है आपके पास, ये जो है मास की लार्जेस्ट यूनिट है, ठीक है, सबसे लार्जेस्ट यूनिट होती है होती है आपके पास चंद्रशेखर लिमिटेड। क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में देखने को मिला है कि what is the largest unit of the mass, ठीक है। तो Chandrasekhar limited is the largest unit of mass. कितनी लार्जेस्ट है वो भी देख लेते हैं, 1.4 टाइम्स मास ऑफ द सन, ठीक है, इतनी लार्जेस्ट लार्जेस्ट है आपके पास ये चंद्रशेखर लिमिटेड यूनिट। सन से कितनी लार्जेस्ट है, 1.4 टाइम्स लार्जेस्ट ऑफ द सन, ठीक है। ये भी आपने याद रखना है, it is the largest unit of the mass, ठीक है, it is the largest unit of mass. तो काफी बार ये क्वेश्चंस भी एग्जाम में देखने को मिला है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार जो है ये एग्जाम में देखने को मिलते हैं। सभी क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार क्या हर बार यहाँ से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। वही टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपोर्टेंट है और जहां से आज दिन तक क्वेश्चन आपको देखने को मिला ही है, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। Thank you.